हेलो एब्रीवन वेलकम बेक टो माई नीव ब्लोग होब यू आलार गुड फ्रेंट इस समय बज रहे हैं सुभा के सड़े आज और रेड़ी है हम लोगों का भी ब्रेकफस्ट तो फिलाल हम लोग करेंगे अपना ब्रेकफस्ट और बनाएंगे आगे का ब्लोग क्योंकि हमेंसा हम लोग तीन-चार बार जाते हैं तब जा करके रासन मिलता है तो अभी हम लोग क्योंकि जाई रहे हैं बेलपड़ाओ मार्केट तक तो बागी काम भी करके लेकर के आएंगे बिकोज मुझे लेना है कुछ कॉस्मेटिक आइटम्स वगेरा तो मैं वो भी जब जाई रही हो और उस दिन मुझे इतने सारे ब्रेसलेट्स वगेरा मिले थे इस्टोर रूम से तो उनके लिए लेकर के आएंगे इलास्टिक वगेरा भी वही तो क्यारी हूं मैं बादल तो लगे तो है पर धूप है कुप यह बहुत इसकी धूप और यह और इसी धू लग गई पिछले दो तिन मेने से मजह आ रहा था कभी हमा दीदी तो कभी जय हो जा रहा था जाने के लिए तो फाइनली अभी मुझे जाना पड़ रहा है तो चलते हैं मार्केट तो फ्रेंस हम लोग भी पहुंच गए हैं रासन की दुकान की गली में दिक तो रहे हैं लो कभी नहीं मिलता है बट आज मिल गया और ज्यादा भीड़ भी नहीं थी तो चलो यह तो अच्छा हुआ कि अब रासन के लिए दुवारा नहीं आना पड़ेगा किसमत अच्छी रही बज गए और वर्ना फिर इतने तेस धूप में आना पड़ता तो अभी फिलहाल क्योंक किसमतिक चीजें भी लेली बट इलास्टिक नहीं मिला अब मेरे ब्रसलेट्स नहीं बन पाएंगे तो अभी हम लोग पहुचने वाले हैं घर सारे काम निप्टा के मार्केट से अब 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 आए आए इस समय हम लोग भी पहुच चुके हैं घर और इतनी तेज़ धूप हो रही है तो यह देखो इस तरीके से हम लोगों का बिल आ रखा है विजली का हम लोग घर पर नहीं थे तो फिर दरवाजे में इस तरीके से रखा हुआ है विजली तो फाइनली हम होते बिचारे ने ये फ्लावर पॉट नीचे गिरा दिया और डर के मारे अपने को वहां जा करके सो गिया है वहां अम्रूत के पेड़ के वहां पर जैसे फ्लावर पॉट नीचे गिरा धड़म हुई और वह डर के मारे सिद्धा उठा देखा कि क्या गिरा है और भाग गिया पारिजात के पेड़ के वजए से यहां पर चाया भी है और अच्छी हावा भी चलती है इसलिए लूसी यहां पर ही सोया रहता है जहां पर लूसी सो रहा था ममी ने वहीं पर ही रख दिये फ्लावर पोट अब विचारा लूसी कहां सोएगा और अगर बिल्कुल साइड में और भाग को ममी का कितना खॉफ है अब क्योंकि फ्लावर पोर्ट को यहां वहां कर दिया है तो अब उनमें पानी डालना भी जरूरी है इसलिए अब देखो ममी ने स्टार्ट कर दिया गार्डनिंग कभी भी किसी भी समय कोई भी काम सुरू हो जाता है और अभी तक जो रासन की दुकान से चावल लेकर के आ रखे थे उसको दूप में रख रहे थे और वह छोड़ करके सीधा यहां पर आ गया और वह वाला काम वैसे ही रहे गया और यहां यह स्टार्ट हो गया यह चारो फ्लावर पोर्ट जो इस साइट को थे अब ममी ने बिल तो फ्रेंस इतनी तेज धूप में यह अब ममी पौधो में पानी डालने लग गए हैं वैसे इतनी तेज धूप में ने डालते हैं पानी वह तो लग गए थे हैं क्योंकि वह फ्लावर पोर्ट गिरा दिया था और उसमें से पोधा अलगी हो गया था इसलिए वह डालना पड़ गया पानी यह देखो यहां पर आकर क्या रहा हमसे सो गया है लूसी इसको लगता है पानी की प्यास लग रही है इसने जिब भार निकाल रही है तो लूसी को भी दे देते हैं पीने के लिए पानी और ममी ने यहां पर रख दिया चावल धूप में सुबह हम लोग कंट्रोल की दुकान से लेकर के आ रखे हैं चावल रासन में कि चावल ही तो मिलता है और वह वह ममी ने आते ही धूप में रख दिया ऐसा चावल मिलते हैं रासन के सो फ्रेंस और तो कुछ नहीं बस ये साथ किलो चावल ही मिलते हैं और उसके लिए भी साथ बार चक्कर काटने पड़ते हैं वो तो लकीली कभी कभी एकी बार में मिल जाता है जैसे आंच गए और भीड भी नहीं थी तो तुरंत हो गया अदर्वाइस तो इनके लिए भी इत कै meow लो हम लोगों का डी नAllah भी है रैडी तो फ्रेंट साज हम लोगोंने बना रखा है खिचडी विकौज आजकर पाता नहीं क्या होगी हम लोगों को मतलब उतना खाने का मनीक नहीं करता है eater हम लोगों नहीं सोचा कि आज खिचडी बनालीतひ how does few right the खिफ़ आ हम लइंघ विजलू वैसे चोट वगेरा लग रखी थे विजलू को हाथ भी नहीं रख पा रहा था नीचे और बताओ सुबद तीन बज़े का गयावा अभी तक नहीं आ रखा है तो देखते हैं कि कब तक आता है विजलू और फिल हाल तो क्योंकि हम लोगों का खाना हो चुका है रेड किजिए शेयर किजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंज मेरे व्लोग रोज सामको सड़े साथ पर आएंगे तो कीप वाचिंग मिलते हैं बहुत जलकल एक नए व्लोग के साथ अब तक गुड़ नाइट एक यार बाई-बाई और ममी मच्छर मारने पर